अमौर प्रखंड क्षेत्र के मचट्टा पंचायत अंतर्गत प्राथमिक विद्यालय परसराई का कमरों का भवन पूरी तरह से क्षतिग्रस्त हो चुका है। इस विद्यालय के दोनों कमरों की छत इतनी जर्जर हो चुकी है कि कमरों में पठन पाठन बिल्कुल बंद सा हो गया है। बच्चों को आंगन में पढ़ाया जाता है। विद्यालय में कुल मिलाकर दो सौ उनसठ बच्चे नामांकित हैं और सह शिक्षक पदस्थापित हैं। कक्षा वन से पाँच तक के बच्चों को बड़ी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। चाहे कोई भी मौसम हो, बरसात, धूप, गर्मी, ठंड, उन सभी मौसम में बच्चों को शिक्षा हासिल करने के लिए विद्यालय आना पड़ता है। दूसरी ओर दो और भी कमरे हैं जो बिल्कुल अर्धनिर्मित हैं। इस संदर्भ में विद्यालय के प्रभारी मसरूर आलम ने शिक्षा विभाग के अधिकारियों को लिखित आवेदन देकर इस ओर ध्यान आकृष्ट कराया था, किंतु आज तक विभागीय अधिकारियों ने कोई ठोस पहल इस ओर नहीं की। आवेदन में स्पष्ट लिखा है कि छत से पानी टपकता है, प्लास्टर झड़ता है, हमेशा भय सा बना हुआ रहता है और कभी भी अप्रिय घटना घट सकती है। इस पर भी विभागीय अधिकारियों ने जवाब नहीं दिया और न ही पठन पाठन व्यवस्था ठीक करने की जहनत उठाई। अब सवाल यह है कि शिक्षक बच्चों के पठन पाठन की व्यवस्था कहां से करें। अधिकारियों का कथनानुसार बच्चे बाहर बैठते हैं तो आए दिन बच्चे बीमार भी हो सकते हैं, इसका जिम्मेवार कौन होगा? ऐसे में यह एक बड़ा प्रश्न खड़ा करता है कि बच्चे यहाँ पढ़ने आते हैं या फिर बीमार होने। बहरहाल लोगों की नज़रें इस ओर टिकी हुई हैं कि कब तक विभाग इस विद्यालय की बदहाल स्थिति पर संज्ञान लेता है। KOSHI ALOK के लिए अमौर से सनोज कुमार की रिपोर्ट।